हरिओम प्रिय दर्शकों, यदि आप तुला राशि के जातक हैं तो इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, समझिएगा, क्योंकि जैसे कि आपने थंबनेल में पढ़ा कि 21 नवंबर से लेके 31 दिसंबर के बीच में ये घटनाएं घटने वाली हैं। क्या घटनाएं घटेंगी, क्या बड़े बदलाव होने वाले हैं, इसे हम विस्तार से जानेंगे, क्योंकि ग्रहों के बड़े-बड़े परिवर्तन होने वाले हैं और कब होंगे, कैसे होंगे, ये सब हम अच्छे से जानेंगे। साथ में हम जितने भी ग्रहों के परिवर्तन होंगे, जितने भी योग दुर्योग हों या राजयोग हों, सभी का हम विश्लेषण इसमें करेंगे। और जो आप बहुत सारी वीडियो देखते हैं, किसी वीडियो में बताया जाता है कि बहुत अच्छा होने वाला है, तो दूसरी वीडियो में बताया जाता है कि बहुत बुरा होने वाला है, पर होगा क्या, सभी का निचोड़ हम इस वीडियो में जानने वाले हैं एक साथ ही। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं ग्रहों की, सूर्य की। तो सूर्य 16 नवंबर से ही अपना राशि परिवर्तन करके और वृश्चिक राशि में मंगल की राशि में गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। और चंद्रमा तो सवा दो दिन में ही बदलते रहते हैं, तो हम उनकी यहाँ पर चर्चा नहीं करेंगे। मंगल की चर्चा करें तो मंगल अपनी राशि में ही गोचर कर रहे हैं, ये, ये भी 16 नवंबर से ही गोचर करना प्रारंभ कर चुके हैं। अब हम 21 नवंबर से हमने क्यों लिखा ये भी हम समझेंगे। तो देखा जाए तो मंगल रूचक योग, पंच महापुरुष योगों में से ये रूचक योग आता है, जो कि बहुत बड़ा योग माना जाता है, परंतु ये तुला राशि वालों के लिए नहीं बन रहा है। पर इससे भी बढ़िया स्थिति बन रही है, वो क्या है हम जानेंगे। इसके अलावा सूर्य मंगल की राशि में आके मंगल के साथ बैठ के सौर योग का निर्माण कर रहे हैं, जो कि ये सौर योग कब तक रहने वाला है? दिसंबर तक, 16 दिसंबर तक रहेगा, क्योंकि 16 दिसंबर को फिर सूर्य अपना राशि परिवर्तन करके और धनु राशि में देवगुरु बृहस्पति की राशि में गोचर करने लगेंगे। इसके अलावा बुध की बात करें तो बुध 16 नवंबर से लेके और ये दिसंबर के लास्ट तक कई बार ये स्थितियां अपने बदलने वाले हैं। पहले तो मंगल की राशि में गोचर कर रहे हैं, फिर ये वक्री होंगे, मार्गी होंगे, धनु राशि में जाएंगे, वक्र अस्त होंगे, उदय होंगे, ये कई स्थितियां ये यहीं पर भ्रमण करने वाले हैं। इनका भी क्या प्रभाव होगा ये भी हम जानेंगे। फिर देवगुरु बृहस्पति की बात करें तो अभी तक ये वक्री थे, अब 31 दिसंबर से मार्गी होने वाले हैं। तो ये क्या रिजल्ट देंगे, क्योंकि देवगुरु बृहस्पति इस समय आपके दाम्पत्य भाव में गोचर कर रहे हैं, इसलिए समझना बेहद जरूरी है।
और साथ में नवम पंचम योग भी जब धनु राशि में सूर्य गोचर करेंगे तो देवगुरु बृहस्पति से नवम पंचम में योग में आएंगे और मंगल जब गोचर करेंगे 28 दिसंबर से धनु राशि में तो मंगल भी नवम पंचम योग में आ जाएंगे। इसके अलावा बुध और शुक्र की युति होने वाली है 28 दिसंबर को, तो इससे 28 दिसंबर में जो है तो बनने वाला है बहुत बड़ा योग। कौन सा योग? लक्ष्मी नारायण योग, जो कि धन संपदा देने वाला होगा। तो अब हम समझते हैं एक एक करके। और शुक्र की बात करें तो शुक्र अभी नीच राशि में गोचर कर रहे थे, अब ये 25 दिसंबर से गोचर करेंगे नीच राशि को छोड़ के मंगल की राशि में। तो ये स्थितियां हैं ग्रहों की। और राहु केतु का तो आपको पता ही है कि राहु केतु 31 अक्टूबर से ही राशि परिवर्तन करके मीन राशि और कन्या राशि में गोचर कर रहे हैं। और शनिदेव 4 नवंबर से ही वक्री से मार्गी हो चुके हैं। ये ग्रह स्थितियां इतनी बड़ी आ, कहा जाए तो बनी हुई हैं, बड़े बड़े बदलाव हो रहे हैं। तो ये क्या प्रभाव पड़ेगा अब हम एक एक करके समझते हैं। इनका सबका प्रभाव, जो राजयोग नवम पंचम योग बन रहा है, लक्ष्मी नारायण योग बन रहा है, बुधादित्य योग बन रहा है, सौर योग बन रहा है, ये सब योगों का क्या प्रभाव होगा और इन ग्रह स्थितियों को हम समझ लेते हैं। तो देखा जाए तो आपके जीवन में यदि घर परिवार में अभी तक कलह का माहौल बना हुआ था, घर परिवार में वाद विवाद की स्थिति बनी हुई थी, घर के परिवार के लोगों का सपोर्ट नहीं मिल रहा था, तो अब घर परिवार के लोगों का सपोर्ट प्राप्त होने लगेगा। साथ में यदि आय में बाधाएं आ रही थी, धन अर्जन करने में, अर्थात आप नौकरी करते हो या व्यापार करते हो, पैसा नहीं आ रहा था, कुछ न कुछ बाधाएं आ रही थी, तो अब पैसा आने लगेगा, करियर में ग्रोथ आपको मिलने लगेगी। इसके अलावा देखा जाए यदि आपको रोग बाधाएं बहुत ज़्यादा थी, रोगों से बहुत ज़्यादा आप परेशान थे, तो अब आरोग्यता की प्राप्ति भी होने वाली है। इसके अलावा मंगलदेव आपके जीवन में यदि चिंता थी, भय था बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा आप डरे हुए थे अंदर से कि क्या होगा कैसे होगा, तो इससे भी अब मंगलदेव आपको छुटकारा दिलाने वाले हैं। इसके अलावा देखा जाए तो मंगलदेव यदि आपके बैंक बैलेंस में समस्याएं थी, बैंक बैलेंस नहीं बन पाता था, अर्थात धन आता तो था पर रुकता नहीं था, तो अब धन की वृद्धि के साथ साथ में धन रुकने भी वाला है।
संतान को लेकर यदि आप चिंतित थे तो संतान का अब सुख आपको प्राप्त होगा और उन लोगों के लिए भी बहुत अच्छी स्थिति बन रही है जिन्हें संतान के योग बने हुए थे, फिर भी संतान प्राप्ति नहीं हो रही थी, क्योंकि मंगल एक पुरुष ग्रह है, इसकी संबंध यदि बन जाए तो ये कहीं ना कहीं आपको संतान दिलाता है। वैसे तो देवगुरु बृहस्पति हैं संतान के अधिपति, तो वो भी आपके दाम्पत्य भाव में ही गोचर कर रहे हैं और जैसे ही सूर्य का और मंगल का नवम पंचम राजयोग बनेगा तो दाम्पत्य जीवन में यदि बाधाएं थी, वाद विवाद चल रहा था, अनमन की स्थिति बन गई थी, और यदि आप यहाँ तक कि यदि तलाक की स्थिति भी बन गई थी, इससे भी आप बच सकते हैं। हम उपाय भी लास्ट में जानेंगे और महत्वपूर्ण बात भी करने वाले हैं। और यदि पार्टनरशिप में आप व्यापार करते हैं या किसी भी तरह से आप व्यापारी हैं, तो आपके यदि व्यापार में बहुत ज़्यादा अभी तक नुकसान हो रहा था और <clears throat> लोगों का सहयोग नहीं मिल रहा था, तो अब व्यापार में वृद्धि होगी और लोगों का भी सहयोग प्राप्त होने वाला है। तो देखा जाए तो आपके जीवन में अब ये बड़े बदलाव होने वाले हैं। पारिवारिक समस्या दूर होगी, आय की समस्या दूर होगी, पैसा रुक नहीं रहा था तो अब रुकना चालू हो जाएगा, संतान की प्राप्ति का योग बन रहा है, साथ में व्यापारियों के लिए व्यापार में लाभ मिलने की स्थिति बन रही है। और एक बात और भी, यदि आप सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए काम कर रहे थे, वहां सफलताएं मिल रही थी, तो अब विजय प्राप्त होगी। और यदि प्रॉपर्टी से संबंधित, चाहे आप घर लेना चाहते हो, जमीन लेना चाहते हो, खुद का घर बनाना चाहते हो, या छोटे भाई बंधुओं के बीच वाद विवाद की स्थिति बनी हो, तो वाद विवाद की स्थिति दूर होगी, प्रॉपर्टी आप ले सकेंगे। परंतु अब हम समझते हैं कि ये जो फल हैं जितने अभी मैंने बताए कि ये सब प्राप्त होगा, तो तुला राशि के या हर राशि के लोग एक तो है नहीं, करोड़ों लाखों लोग हैं। तो अब यह कैसे निश्चित होगा कि आपको प्राप्त होगा कि नहीं? क्योंकि आप किसी वीडियो में देखते हैं कि बहुत अच्छा होने वाला है, तो दूसरी वीडियो में देखते हैं कि बहुत खराब होने वाला है, तो क्या होगा? अब मैं ये चीज़ भी क्लियर कर देता हूँ। ये जो आप अभी प्रभाव आपने अभी सुना, ये गोचर का प्रभाव था, परंतु 50% गोचर का प्रभाव और 50% आपकी जन्म कुंडली का प्रभाव, जब दोनों का प्रभाव एक जैसे बनता, अर्थात ग्रह स्थिति बढ़िया बनती है, तो आपको ये रिजल्ट मिलेंगे। यदि ग्रह स्थिति कमजोर है, आपके ग्रह नीच के हैं, या किसी पाप मध्यस्थ में हैं, या अष्टमेश षष्ठेश या द्वादशेश के साथ बैठे हुए हैं या इनसे दृष्ट हैं या नीच के हो गए हैं, अंश बल से कमजोर हो गए हैं या कहीं न कहीं शनिदेव से दृष्ट हैं, राहु केतु से दृष्ट हैं, और भी कई स्थितियां हैं। यदि किसी तरह कहा जाए कि पीड़ित हैं तो ये रिजल्ट आपको नहीं मिलते, और मिलते भी हैं तो बहुत कम मात्रा में। तो आपको अपनी जन्म कुंडली में ये देखना चाहिए कि मंगल की क्या स्थिति है, सूर्य की क्या स्थिति है, देवगुरु बृहस्पति की क्या स्थिति है, अर्थात नवग्रह आपकी जन्म कुंडली में कैसे हैं। इसके अलावा महादशा किसकी चल रही है, अंतर्दशा किसकी चल रही है, ये भी डिपेंड करता है। तो यदि आप इस चीज़ को समझना चाहते कि ये रिजल्ट आपको मिलेंगे पूरी तरह से कि नहीं मिलेंगे, तो दिए हुए नंबर पे आपको व्हाट्सएप में मैसेज करना है, कॉल नहीं करना है। दक्षिणा लागू रहेगी, दक्षिणा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर लिखी हुई है। तो यदि आप विश्लेषण करवाना चाहते हैं और जानना चाहते हैं कि ये सब कुछ आपके साथ होने वाला है कि नहीं, तो आप जान सकते हैं। अब हम सब बात कर लेते हैं सावधानियां की, क्योंकि हमेशा सिक्के के दो पहलू हुआ करते हैं, एक पहलू नहीं। अब यहाँ समझने वाली बात क्या है, बुध को, बुध इस समय मंगल की राशि में भी गोचर करेंगे, फिर देवगुरु बृहस्पति की राशि में भी गोचर करेंगे। तो मंगल की राशि में गोचर करना या देवगुरु बृहस्पति की राशि में गोचर करना अच्छा नहीं है, क्योंकि ये आपस में शत्रु हैं, मित्र नहीं हैं, जिसकी वजह से आपको अपने वाणी में संयम रखना होगा। इसके अलावा बुध जो है आपके जीवन में निर्णय लेने की क्षमता को कमजोर कर देते हैं। तो जब भी कोई निर्णय लें उस समय सावधान रहें, बहुत सोच समझ के ही निर्णय लें। इसके अलावा अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। स्वास्थ्य में खासकर वैसे तो सूर्य आपको स्वास्थ्य लाभ दिलाएंगे, मंगल स्वास्थ्य लाभ दिलाएंगे, परंतु चमड़ी से संबंधित अर्थात स्किन से संबंधित समस्याएं होने की प्रबल संभावना बन सकती है। और बुध हैं बुद्धि की अधिपति, तो सर दर्द, मानसिक टेंशन भी ये दे सकते हैं। इसके अलावा बुध का आधिपत्य वाणी में, तो गले से संबंधित समस्या भी हो सकती है। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना होगा। इसके अलावा शुक्र अब नीचत्व छोड़ के और गोचर करने वाले हैं मंगल की राशि में, तो लक्ष्मी नारायण योग का निर्माण तो करेंगे, तो धन लाभ तो करवाएंगे, परंतु वहां पर थोड़ी सी ये सावधानी रखनी है कि कहीं देवगुरु बृहस्पति और शुक्र आपकी जन्म कुंडली में कमजोर तो नहीं है। यदि कमजोर नहीं होंगे, मजबूत होंगे, तब तो अच्छी बात है। और वैसे भी मैं कहूँ तो खराबी से ज़्यादा अच्छाई है। अच्छाई क्या है कि ये नीचत्व अपना छोड़ के और ठीक है, शत्रु राशि में ही गोचर क्यों ना कर रहे हों, तो कम से कम नीचत्व तो इन्होंने छोड़ दिया है। तो अभी तक जो दाम्पत्य जीवन में वाद विवाद कलह की स्थिति बनी हुई थी, उसमें काफ़ी हद तक आपको राहत मिलेगी। कहीं ना कहीं थोड़ा सा कंपटीशन में हैं यदि आप, या स्टूडेंट हैं, या सोशल मीडिया में वर्क करते हैं, चाहे आप यूट्यूबर हों, फेसबुक में अपनी एक्टिविटी करते हों या अन्य सोशल मीडिया में, वहाँ पर थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा। और इसके अलावा आप ठीक है, आप क्रिएटर नहीं हैं, आप पोस्ट नहीं करते हैं, वीडियो नहीं बनाते हैं, पर यदि आप सोशल मीडिया में कुछ कमेंट भी एक कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं एक्टिविटी, वहाँ पर सावधान रहना होगा। क्यों? क्योंकि एक गलती हमको बहुत सारे नुकसान पहुँचा सकती है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें और कंपटीशन में हैं यदि तो वहाँ भी सावधानी बरतें। तो प्रिय दर्शकों, आपने पूरे ये लगभग डेढ़ महीने का रिजल्ट क्या था आपने समझ लिया, क्या सावधानी रखनी है और क्या लाभ होने वाले हैं। अब हम बात कर लेते हैं उपाय की। तो उपाय की बात करें तो एक तो आपको देखा जाए तो भगवान नारायण और माता लक्ष्मी की आराधना करना सर्वश्रेष्ठ रहेगा। भगवान नारायण को तुलसी का अर्चन जरूर करें और भगवान गणपति को भी दुर्वा चढ़ाएं और अपनी कुल देवी के नाम से एक दिया आपको जलाना चाहिए या तो उनका नाम स्मरण करना चाहिए। भगवान नारायण का स्मरण और माता लक्ष्मी का स्मरण करते रहें और इनके मंत्रों का जप कर सकते हैं, श्री सूक्तम का पाठ भी कर सकते हैं और तुलसी अर्चन करना ना भूलें। साथ में कमेंट में जय माँ लक्ष्मी और हरि ओम ये दो शब्द आपको लिखना है और खाली लिखना नहीं है, एक बार यदि आप लिख रहे हैं तो 10-20 बार उस समय लिखते समय आपको बोलना भी है, जिससे यहीं से स्मरण शुरू हो जाए और भगवान की कृपा आपके ऊपर हो जाए। मैं लिखने के लिए हमेशा इसीलिए कहता हूं कि साथ में आप स्मरण भी भगवान का करें। प्रिय दर्शकों, कमेंट करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे ये जो बीच में लोगों को रिजल्ट मिलने वाला है वो जानकारी उनको प्राप्त हो सके। शेयर उन्हीं को करें जिनका आप हित चाहते हैं, भला चाहते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आप हमें कुछ सुझाव देना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट में सुझाव भी दे सकते हैं। हम पूरा प्रयत्न करेंगे कि आपके सुझाव का जो है तो कहीं ना कहीं पूरी तरह से इस्तेमाल किया जाए, कहीं ना कहीं पूरी तरह से उसे इम्प्लीमेंट किया जाए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।